आगे पढ़ाने के पहले तुमको बस एक ही चीज कहना चाहूंगा कि एक बार physics के स्टूडेंट ने पूछा कि इसका मतलब है कि अपन लोग अब रदरफोर्ड के मॉडल को प्रेफर नहीं करते हैं, फाइनली एटम के मॉडल के लिए हम बोहर की बात करते हैं। तो जितने भी फिजिसिस्ट थे उस एरिए में और जो physics के टीचर थे, उन्होंने कहा वेल यस एक्चुअली नो। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने रदरफोर्ड साहब को देखा। रदरफोर्ड साहब के मॉडल में कुछ थे ड्रॉबैक, जिसको ओवरकम किया नील बोहर साहब ने। तो चलिए नील बोहर साहब के मॉडल को समझने की कोशिश करते हैं। तो अब समझते हैं कि इन्होंने कहा क्या। तो इन्होंने क्या कहा? तो भाई नील बोहर साहब ने अपन से जो पोस्टुलेट्स में कहा वो ये कहा, पहले रदरफोर्ड के टाइम पर हम ये कहते थे कि जो इलेक्ट्रॉन है वो घूम रहा है किसी भी ऑर्बिट में, किसी भी रेडियस में घूम रहा है, और मैक्सवेल ने उसमें ये कहा था कि वो अपनी एनर्जी को एमिट करता जा रहा है। क्यों? क्योंकि डायरेक्शन बदल रहा था, मतलब एक्सेलरेशन हो रहा था। वो तुम्हारे इलेवेंथ क्लास के पुराने पाप बोल रहे हैं कि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है और जब कोई चीज़ अपनी डायरेक्शन बदलती है तो वेक्टर बदल रहा है, इसका मतलब है चेंज इन वेलोसिटी तो एक्सेलरेशन है। अब एक्सेलरेशन है ये बोला गया तो एनर्जी एमिट हुई, तो बोहर साहब ने उसको कॉन्ट्रेडिक्ट कर दिया। उन्होंने कहा कि जब भी इलेक्ट्रॉन एक स्टेबल ऑर्बिट में घूमता है तो वो कभी भी किसी भी एनर्जी को एमिट नहीं करता। अगर इलेक्ट्रॉन इस ऑर्बिट में घूम रहा है तो वो कभी भी एनर्जी को एमिट नहीं करेगा। तो क्वेश्चन उठा कि आपको यह समझाना पड़ेगा कि अगर इलेक्ट्रॉन घूम रहा था और एमिट नहीं कर रहा तो क्यों नहीं एमिट कर रहा, या करेगा तो कब करेगा और किस ऑर्बिट में घूम रहा है। तो उन्होंने इसके भी आंसर दे दिए अपने पोस्टुलेट्स में। उन्होंने ये कहा कि इलेक्ट्रॉन सिर्फ उन्हीं ऑर्बिट्स में घूमता है जिसमें एंगुलर मोमेंटम इलेक्ट्रॉन का एच अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होता है। इंटीग्रल मल्टीपल यानी कि अगर हम देखें तो हमारे जो एग्जाम्स हैं उन एग्जाम्स में ये पॉइंट ही पूछा गया है, आधा एक मार्क में, अब की बार दो मार्क में पूछ सकते हैं वो। और वो ये है कि आपको कंप्लीट करना है इस सेंटेंस को, वो इस सेंटेंस को देंगे और आधा इनकम्प्लीट छोड़ देंगे, आपको इसको कंप्लीट करना पड़ेगा। तो ये ध्यान रखो कि इलेक्ट्रॉन सिर्फ उन्हीं ऑर्बिट्स में घूमेगा जिन ऑर्बिट्स में उसका एंगुलर मोमेंटम जो होगा वो angular momentum h upon two pi, जिसको रिड्यूस प्लैंक कांस्टेंट भी बोलते हैं, टेंशन मत लो दादा, है ना, उस, उसका इंटीग्रल मल्टीपल होगा। इंटीग्रल मतलब वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसा। तो पहली चीज तो ये कंफर्म हो गई कि किस ऑर्बिट में घूमेगा, मतलब इस ऑर्बिट में अगर घूम रहा है तो integral multiple of h upon two pi है, अगर दूसरे ऑर्बिट में घूम रहा है तो वो two times of h upon two pi है, अगर वो थर्ड ऑर्बिट में घूम रहा है तो वो three times of h upon two pi है। ठीक, एंगुलर मोमेंटम क्या होता है? Linear momentum into radius distance. तो यहां पर हो गया linear momentum m v into r, tension खत्म। अब आ जाओ जरा जल्दी से नेक्स्ट पॉइंट पर, ये बहुत important पॉइंट था। उन्होंने कहा कि फिर कब एब्जॉर्ब करेगा, कब एमिट करेगा। तो देखो, जब भी इलेक्ट्रॉन लोअर ऑर्बिट से हायर ऑर्बिट की तरफ जाएगा तो वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा। और ये याद रखना, इलेक्ट्रॉन इज वेरी शाना, करंट भी बहुत शाना था, इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट से ही बन रहा था। यहां पर अपन अगर बात करें तो इलेक्ट्रॉन ही बेसिकली शाना है। वो ये कहता है कि मैं एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में तब जाऊंगा जब मुझे इतनी एनर्जी दे दोगे जो इन दोनों की एनर्जी का डिफरेंस होगी। तो अगर इतना एनर्जी तुम सपोज करो 100 जूल एनर्जी चाहिए, मतलब कि अगर मैं आपसे कहूं कि आप यहां पर खड़े हुए हैं, आप यहां पर, ये आपका फर्स्ट फ्लोर है और ये आपका सेकंड फ्लोर है। अब आपको अगर एक ऑब्जेक्ट को यहां से यहां पहुंचाना है तो अगर आपको 100 जूल की एनर्जी चाहिए, मान लेते हैं, let us take an example, तो ये जंप तभी करोगे जब 100 जूल की एनर्जी आपको मिलेगी। अगर 90 एनर्जी, 90 जूल की एनर्जी मिली तो इलेक्ट्रॉन कहेगा हम्म, मैं नहीं जाने वाला, मेरे को इतनी एनर्जी नहीं दी तुमने, मैं बीच में हवा में लटकूंगा क्या?
नहीं।
तो इलेक्ट्रॉन तब एक्साइट होता है, तब हायर ऑर्बिट में जाता है जब उसको इतनी एनर्जी मिलती है जो कि उसको एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में पहुंचा सके। अब देखो यार, हर चीज का ना वाइसा वर्सा भी होता है। अगर कोई चीज एब्जॉर्ब करके हायर ऑर्बिट में जा रही है तो तुम खुद ठंडे दिमाग से सोचो और बोहर बन जाओ कि अगर वो वापस अपनी state में आएगा, अगर एक्साइटेड state से वापस अपनी state में आएगा तो वो उतनी एनर्जी को रिलीज भी करेगा जितनी एनर्जी को उसने एब्जॉर्ब किया था। तो इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब तब करेगा जब लोअर से हायर ऑर्बिट में जाएगा, और जब वो हायर से लोअर में आएगा तो उतनी एनर्जी को रिलीज करेगा। मान लो कि ये आपके पास है, इसकी एनर्जी है पहली वाली state की E1 और दूसरे वाले की E2। तो अगर इलेक्ट्रॉन हायर में जा रहा है तो वो जितनी एनर्जी उसको एब्जॉर्ब करेगा वो एनर्जी होगी E2 minus E1, और ये सेम एनर्जी ही वो इमिट करेगा जब वो E2 से E1 में वापस आएगा। और ये हमारे पास अभी काम आएगा, ये फॉर्मूला ध्यान रखना। सो, तीन पोस्टुलेट सिंपल सिंपल से, इलेक्ट्रॉन जब स्टेबल ऑर्बिट में घूमता है तो एनर्जी को कभी इमिट नहीं करता ना एब्जॉर्ब करता है। इलेक्ट्रॉन सिर्फ उन्हीं ऑर्बिट्स में घूमेगा जिसमें उसका angular momentum h upon two pi का इंटीग्रल मल्टीपल होगा। जहां पर ऑक्सीजन होगी इंसान वहीं सांस ले पाएगा, नहीं तो जिंदा ही नहीं रह सकता, सूट पहन के कब तक रहोगे। और थर्ड पॉइंट, इलेक्ट्रॉन जब लोअर से हायर ऑर्बिट में जाता है तो एब्जॉर्ब करता है। आपको अगर ऊपर जाओगे, आप किसी ऑफिस में हो, अगर आपका लेवल बढ़ेगा, पहले आप एक लोअर ऑफिसर थे, फिर हायर रैंक ऑफिसर हुए, फिर उससे हायर रैंक ऑफिसर हुए, सैलरी बढ़ती जाएगी कि नहीं बाबा? तो बस वैसे ही है, अगर हायर ऑर्बिट में जाना है तो एनर्जी को एब्जॉर्ब करो, सैलरी को बढ़ाओ। और अगर तुम्हारा डिमोशन हो गया, भगवान ना करे बट गलती से डिमोशन हो गया, तो वो जो एक्स्ट्रा था ना वो चला जाएगा, तो वो एमिट कर देगा। बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल था, दिमाग में सीधे सीधे बैठना चाहिए था। अब आ जाते हैं अपन कि यहां पर जो अपन अब डेरिवेशन करेंगे, रेडियस का डेरिवेशन करेंगे, वेलोसिटी का डेरिवेशन करेंगे कि इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट में घूम रहा है तो उस ऑर्बिट में उसकी वेलोसिटी क्या होगी, उसकी रेडियस क्या होगी। तो इसके लिए मैं तुमको आप दे देता हूं बूटी।
और वो बूटी तुमसे ये कहती है कि अगर इलेक्ट्रॉन घूम रहा है किसी ऑर्बिट में तो घूमने के लिए उसको क्या चाहिए? Centripetal force. और सेंट्रीपिटल फोर्स उसको कौन देता है? तो जो न्यूक्लियस है ना, न्यूक्लियस पे कितने प्रोटॉन्स होते हैं? जेड, एटॉमिक नंबर। केमिस्ट्री तुम्हारी अच्छी होगी और नहीं होगी तो यार इतना तो पता है यार, मत करो प्लीज मत करो। मुझे केमिस्ट्री से वैसे भी डर लगता है। जब तुम्हारे इतने सारे कमेंट देखता हूँ कि बाबा जी केमिस्ट्री के लिए, तो मैं ढूंढता हूँ कोई तो मिल जाए, कोई तो मिल जाए, बट मिलते नहीं है लोग इतनी आसानी से। बट इतना पता है अपन को, बाबा जी ने बता दिया कि जो नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं वो एटॉमिक नंबर के बराबर होते हैं, और एक प्रोटॉन पे चार्ज होता है ई, तो न्यूक्लियस पे टोटल चार्ज कितना हो गया? जेड ई, और इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज है ई, और ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है, और ये अट्रैक्शन कौन सा फोर्स है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, चार्जेस के बीच में। और ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है ये सेंटर की तरफ लगेगा, और ये क्या प्रोवाइड करेगा? Centripetal force. ये तो रदरफोर्ड ने भी बोला था, बस उसी बात को कन्वे कर लेते हैं। So one upon four pi epsilon naught, तुम्हारे टर्म वन के पुराने पाप, ये हो गया क्यू वन, ये हो गया Q two, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon radius, distance का स्क्वायर हो गया अपने पास कूलम फोर्स, और ये प्रोवाइड कर रहा है सेंट्रीपिटल फोर्स। ये है वो इलेवेंथ वाला पाप, M V square by R, centripetal force. दिमाग में ज्यादा लोड नहीं लेने का, याद रखने का कि सेंट्रीपिटल फोर्स ये होता है जो सेंटर की तरफ लगता है और ये घूमने के लिए जरूरी होता है। तो ये फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है? ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स प्रोवाइड कर रहा है। अब दूसरी इक्वेशन जो काम आएगी बूटी, बस ये सारे डेरिवेशन का खात्मा है, सारे डेरिवेशन का खात्मा इस चैप्टर के। अब दूसरी इक्वेशन क्या आएगी? Angular momentum is integral multiple of h upon two pi. बस ये दो इक्वेशन, सारे डेरिवेशन खत्म। रेडियस का डेरिवेशन, वेलोसिटी का डेरिवेशन, एनर्जी का डेरिवेशन, सब यहीं से खत्म हो जाएंगे। कैसे होंगे? तो देखो, अगर तुमको निकालनी है क्या? रेडियस, तो तुम यहां से जो इक्वेशन नंबर टू है इससे निकाल लो वेलोसिटी। तुम चाहोगे तो यहां से भी निकाल सकते हो, मगर स्क्वायर स्क्वायर है, कौन टेंशन लेगा इतनी, इसीलिए सबसे अच्छा ये, यहां से अगर आपको रेडियस निकालनी है तो इस इक्वेशन से निकालो वेलोसिटी और यहां रख दो। अगर आपको निकालनी है वेलोसिटी तो आप क्या करो, इस वाली इक्वेशन से रेडियस निकालो और इस रेडियस को ले जाकर रख दो यहां पर, आपकी वेलोसिटी सामने प्रकट हो जाएगी। इसी वीडियो में अपन इन दोनों को भी खत्म कर लेते हैं। तो सबसे पहले निकालते हैं रेडियस। अगर आपसे कोई कहे कि रेडियस निकालो, भैया ये जो मेरा इलेक्ट्रॉन है ये घूम रहा है, ये किस ऑर्बिट में घूम रहा है? मान लो इस ऑर्बिट में घूम रहा है और इस ऑर्बिट की मुझे रेडियस निकाल के देनी है। तो मैंने तुम्हें बूटी दी थी, दो इक्वेशन सारी की सारी वही कि centripetal force is provided by what? Electrostatic force between electron and nucleus. Same वही इक्वेशन लिखी है मैंने जो अभी लिखी थी थोड़ी देर पहले। और इन दोनों आर को क्या कर दो आपस में, एक आर स्क्वायर से आर कैंसिल, ये इक्वेशन बन गई, ये इक्वेशन आपकी हो जाएगी इक्वेशन नंबर वन।
इसके बाद आपके पास आएगी second equation, angular momentum is h upon two pi का इंटीग्रल मल्टीपल। तो यहां से आप क्या निकालने वाले हो, यहां से आप निकालने वाले हो वेलोसिटी। तो एम आर को आप ले जाओगे नीचे, मैंने कहा था रेडियस चाहिए तो दूसरे वाले फॉर्मूले से वेलोसिटी निकालो। वेलोसिटी की वैल्यू क्या आई, N H upon two pi M R. तो ये देखो, ये आपके सामने आ गया डेरिवेशन। सबसे पहले तो इक्वेशन वन और टू में इक्वेशन टू वन के अंदर वी की वैल्यू को रख दो। ये आपके पास था force Z E square upon four pi epsilon naught R, अगर याद नहीं है तो ये देखो। और इसके बाद v की वैल्यू यहां से उठाकर मैंने रखी, और जैसे ही v की वैल्यू रखी, v यहां पर m v square, v की वैल्यू क्या थी, N H upon two pi M R, इसका क्या हो जाएगा स्क्वायर। जैसे ही आपने स्क्वायर किया, आप देखिए दोनों तरफ यहां से क्या कैंसिल हो रहा है, फोर से फोर कैंसिल हो गया, एक पाई भी कैंसिल हो गया, यहां से एम भी कैंसिल हो गया, तो क्या बचेगा Z E square, four pi गया तो यहां बचेगा एप्सिलॉन not. यहां पर आर स्क्वायर था, यहां पर आर था, तो यहां से आर भी गायब। यहां क्या बचेगा, एम तो कैंसिल हो चुका है अपना एक, यहां से N square N square, H square H square, four cancel हो चुका था, एक पाई भी कैंसिल हो चुका था, तो बचा क्या पाई, यहां पर बचा एक एम और यहां बचा एक आर, क्योंकि कैंसिल हो गया था। बस मैंने कैंसिल करा, इसके बाद आर की वैल्यू को इधर लेकर आओ और बाकी सबको उधर ले जाओ, आपके सामने रेडियस का फॉर्मूला आ चुका होगा। और वो फॉर्मूला है, क्यों, क्योंकि ये पूरी चीज epsilon naught H square M pi pi E square, ये पूरी चीज कांस्टेंट है, इस कांस्टेंट की वैल्यू आ जाएगी point five two nine, point five three, जो भी देखा जाए बुक में टेंशन मत लेना, वो दे देंगे आपको, is into N square by Z. N क्यों, क्योंकि अलग अलग ऑर्बिट के लिए एन अलग होगा और हाइड्रोजन के अलावा किसी और की बात करोगे तो उसका जेड भी वन के अलावा होगा, इसीलिए आपके पास फॉर्मूला आ गया point five two nine N square by Z. Although Bohr के सारी जो डिस्कवरीज थी, ये सारे जो बातें थी, उन्होंने हाइड्रोजन को दिमाग में रख के बनाई, मगर हम इसको जनरल अभी यूज कर सकते हैं अगर कोई न्यूमेरिकल आए तो हाइड्रोजन लाइक एटम्स के लिए, या न्यूक्लियसेस जो अपने पास होंगे, ऐसे एटम्स जो हाइड्रोजन जैसे हों जिनमें एक इलेक्ट्रॉन हो, उन पर सब पर लगा सकते हैं। तो radius is proportional to N square by Z. बहुत सारे न्यूमेरिकल इसी फॉर्मूले पर बेस्ड होंगे, दिमाग में अच्छे से बैठा लो। अब अपन आते हैं वेलोसिटी की तरफ। अगर वेलोसिटी की तरफ आए, फिर वही दो इक्वेशन, बूटी बोली थी ना, मैंने कहा था दिमाग में रख लो यार इसको। Centripetal force is provided by the electrostatic force, ये एक आर से एक आर कैंसिल, ये बन गई इक्वेशन नंबर वन। दूसरी वाली इक्वेशन क्या है, angular momentum is equal to integral multiple of h upon two pi. क्योंकि अब वेलोसिटी निकालनी है तो सेकंड वाली इक्वेशन से रेडियस की वैल्यू निकालो और इस इक्वेशन के अंदर यहां पर रख दो, आपका डेरिवेशन खत्म। देखो Z E square upon four pi epsilon naught R, R की वैल्यू ये थी N H upon two pi M V जो अपन ने अभी निकाली।
ये आर कौन सी वाली आर की वैल्यू, इस वाली इक्वेशन से, गड़बड़ मत करना, ये जो इक्वेशन है इससे आर की जो वैल्यू आई, ये वाली जो रेडियस निकाली थी वो नहीं, ये वाली वैल्यू v के टर्म्स में, ये हमने निकाली, यहां रख दी, is equal to M V square. ये पूरी चीज देखो, ये पाई से पाई क्या हो गया, कैंसिल, ये टू कैंसिल हो गया फोर से, तो ये बचेगा यहां पर two epsilon naught N H, और यहां से क्या बचा एम वी, और ये चला गया ऊपर। जैसे ही ये ऊपर गया तो ये हो जाएगा M V Z E square two epsilon naught N H is equal to M V square. M से एम कैंसिल हो गया, एक वी भी कैंसिल हो गया, यहां बचेगा वी, वी की वैल्यू आ गई Z E square upon two epsilon naught H N. अरे भाई खत्म हो गया आपका डेरिवेशन, और ये पूरी चीज कांस्टेंट है, इलेक्ट्रॉन का charge constant, two constant, epsilon naught constant, H constant, सारे कांस्टेंट की वैल्यू रख दी, आपके पास आंसर आया 2.2 point two into ten to the power six Z upon N. कई बुक्स में 2.18 लिखा होता है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। 2.2 point two into ten to the power six Z upon N, यानी velocity is proportional to atomic number upon orbit number, Z by N के प्रोपोर्शनल होती है। इन्हीं दोनों derivations का मैं यूज करने वाला हूं जब मुझे एनर्जी की जरूरत पड़ेगी, बट एनर्जी इस वीडियो में पढ़ाऊंगा तो सब कुछ ऐसी खिचड़ी पक जाएगी। खिचड़ी नहीं पकानी है अपन को, अपन को रेडियस समझनी थी, अपन को बोहर समझना था, अपन को उसकी वेलोसिटी निकालनी थी इलेक्ट्रॉन की, ये सारी चीजें हमने निकाल ली। अब हमें निकालना है एनर्जी, जो कि हम निकालेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो इस एनर्जी के साथ सारे वीडियोस को देखो दोस्तों, सारे वीडियोस को लाइक करो और दोस्तों से कहो कि आओ यार, कहां तुम इधर पेड कंटेंट पे जा रहे हो, यहां फ्री में वो मिल रहा है जो तुम्हें पेड में नहीं मिलेगा। तो आइए मजे करते हैं इसी तरह से लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो। नंबर क्या, नंबर के तो बाप को भी आना पड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय।